हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो है एक टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियो। इस ट्रिक से आप चांदी की मूर्तियों को, बर्तनों को घर में बहुत ही आसानी से साफ़ कर सकते हैं। मैं आपको ये पायल दिखा रही हूँ। देखिए, मैंने यहाँ पे दो जोड़ी पायल ली हैं और मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए कितनी गंदी हो रही हैं ये, कितनी काली पड़ गई हैं। जब हम सिल्वर की चीज़ को डेली पहनते हैं तो वो इस तरह से काली पड़ जाती है, उसमें गंदगी भर जाती है। या फिर जब हम कोई भी चांदी की चीज़ को खुली रख देते हैं तो भी वो ऑक्सीडाइज़ हो जाती है, जिस कारण वो काली हो जाती है। आज की ट्रिक में मैं आपको बिना कोई ब्रश लगाए या साबुन लगाए मैं आपको दिखाऊंगी कि हम इसे किस तरह से घर में ही आसानी से साफ़ कर सकते हैं। हमें किसी ज्वेलर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले हम यहाँ पे एक भगोना लेंगे। अब मैं इसमें एक गिलास पानी डाल दूँगी। आप पानी जितनी चीज़ों को आपको साफ़ करना है उसके अकॉर्डिंग डालिए। देखिए अब हमारा पानी हल्का सा गर्म हो गया है। तो अब मैं इसमें एक फॉइल पेपर लूँगी। ये देखिए इस तरह से, जिसमें आप चपाती वगैरह रैप करते हैं वही फॉइल पेपर है ये। आप एक स्पून की सहायता से मैं इसको नीचे प्रेस कर दूंगी। ये देखिए इस तरह से। देखिए हमारा पानी अच्छी तरह से गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें ये चांदी की चीज़ें डाल देंगे। ये दो जोड़ी पायल ली है मैंने। ये देखिए, ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितनी गंदी हो रही है ये। वो मैंने इसमें डाल दी हैं। अब हमारे पानी में हल्का हल्का उबाल आने लगा है। तो अब हम इसमें ये आधी चम्मच खाने वाला सोडा लिया है मैंने, ये इसको डाल देंगे और अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर देंगे। देखिए इस तरह से। और गैस की फ्लेम को अब हम लो कर देंगे। आप देख सकते हैं, देखिए पानी में झाग उठना शुरू हो गए हैं और हमारा जो पानी था उसका कलर भी हल्का हल्का चेंज होना शुरू हो गया है। ये देखिए, हमें इसको इस तरह से चार से पाँच मिनट तक बॉईल करना है। देखिए आप देख सकते हैं जो हमारी जो चांदी है, जो मतलब ये हमारी पायल है, इसमें जो गंदगी जमा हुई है वो धीरे धीरे देखिए निकल रही है। आप देखिए झाग देखिए ऊपर कितने काले हो गए हैं, जिससे हमारा जो भी महल है वो पानी के ऊपर आ गया है। देखिए अब चार से पाँच मिनट हो गए हैं। तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसको तीन से चार मिनट तक ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। तो अब हम अपनी पायल को निकाल लेंगे और एक साफ़ बर्तन में पानी करके उसमें डाल देंगे ताकि वो थोड़ा ठंडी हो जाए, क्योंकि ये बहुत गर्म हो रही है इस टाइम पर। और मैं आपको ये फॉइल पेपर भी दिखा देती हूँ। देखिए फॉइल पेपर कैसा हो गया है और आप हमारे पानी का कलर भी दे सकते हैं। देखिए ये पायल है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए आप देख सकते हैं, देखिए कितनी अच्छी साफ़ हो गई है ये।
ये देखिए, आप रिज़ल्ट खुद देख सकते हैं। जो इनमें गंदगी जमा थी वो बिल्कुल निकल गई है। ना मैंने इसमें कोई साबुन लगाया है, ना ही ब्रश लगाया है, तब भी आप देख सकते हैं कितनी साफ़ हो गई हैं ये। ये देखिए, आप खुद ही देख सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी शाइन आ रही है इनमें। अगर मेरी ये ट्रिक आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, thank you for watching.